दोस्तों, जड़ी बूटियों की जानकारी के संबंध में आज हम लेकर आए हैं एक और चमत्कारिक औषधि पौधा। ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये देखिए, ये अभी फूलों से भरा हुआ है और इसमें बहुत ही सुंदर फूल नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, ये बहुत चमत्कारिक औषधि है और इस चमत्कारिक औषधि का नाम है करील। जी हाँ दोस्तों, इसको करील या करीर नाम से जाना जाता है और यह बहुत ही अच्छा है, अनेक बीमारियों का काम आता है। तो दोस्तों, चलिए हम इसको आपको दिखा दे रहे हैं। तो पहले तो आप देखिए, ये करील है और इस करील में कोई पत्तियाँ नहीं होती हैं, ये बगैर पत्तों वाला होता है और सिर्फ इसकी टहनी होती हैं और इसके कांटे होते हैं। दोस्तों, ये देख सकते हैं, इस करील में आपको कांटे नज़र आ रहे होंगे, ये इनके कांटे हैं, ये दे, देख लीजिए। और ये हरी हरी थोड़ी, ये देखिए, ये सारा का सारा ये करील है और आप देख सकते हैं ये इसके फूल हैं। ये इस करील के फूल बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में और बहुत ही सुंदर हैं। इन्हीं फूलों के बाद इनमें फल लगते हैं और वही फल औषधि में प्रयोग की जाते हैं। वैसे आप इसके पंचांग का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं पेड़, ये करील है, इसकी छाल का भी प्रयोग किया जाता है। मैं अभी दिखा रहा हूँ, ये ये जो है, ये ये इसकी छाल है, जो पेड़ है, तो ये झाड़ होता है और इसकी आप छाल निकाल कर भी यूज कर सकते हैं और आप इसका पंचांग जो ये इसकी टहनी है इसका भी प्रयोग कर सकते हैं और इन फूलों में जो फल आएंगे उनका भी प्रयोग किया जाता है औषधि कर्म में। दोस्तों, ये देखिए, ये फूलों से भरा हुआ है और बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। इस समय सारा का सारा ये जो झाड़ है जो करील का, ये पूरा का पूरा फूलों से भरा हुआ है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबाकर सब्सक्राइब कर ली ताकि इसी तरीके की वीडियो आप तक पहुंचते रहें। दोस्तों, अगर आपको बात संबंधित शिकायत है, शरीर में कहीं पर भी सूजन हो, कहीं पर भी दर्द हो, तो सभी प्रकार की सूजन और दर्द को ये करील आसानी से दूर कर देता है। आपको क्या करना है, जब आप नहा रहे हो तो नहाने से पहले आप इस करील के पंचांग को ये टहनी ले लीजिए और करील के पंचांग को तोड़ करके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें और उन टुकड़ों को पानी में डाल दें और पानी को आग पर उबालने के लिए रख दें। जब उबलते उबलते काफ़ी देर हो जाए और इसका जो रस है वो पानी में पहुंच जाए तो फिर उसको उतार करके छान लें और जब पानी ठंडा हो जाए तो उस अगर पानी से आप नहाती हैं तो शरीर की सभी प्रकार की व्याधियां दूर होंगी। उस करील के पानी के नहाने से, स्नान करने से चर्म रोग मिटता है।
दांत खाज खुजली अगर शरीर में है तो फिर वह दूर हो जाती है। और अगर शरीर में कहीं बात संबंधी शिकायत है, घुटनों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, साइटिका है, बात संबंधी प्रॉब्लम है, तो इस करील के पानी के स्नान करने से ही आपको काफ़ी लाभ होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप इस करील के जो ये फूल हैं, इन फूलों का चूरन बना करके प्रयोग करते हैं तो फिर यह चूरन आपको डायबिटीज़ में भी बहुत ही लाभकारी है। जी हाँ दोस्तों, डायबिटीज़ में भी जिस तरीक़ा से पलाश के फूल प्रयोग किए जाते हैं उस तरीक़ा के इनका भी बहुत ही अच्छा काम है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप इन फलों का जो ये करील हैं, इन करील के जो फल लगती हैं, उन फलों का अगर आप अचार बनाकर सेवन करते हैं तो ये बात शामक है और ये चर्म रोग नाशक है। और इसके अलावा दोस्तों, ये बवासीर को नष्ट करता है, ये कब्जियत को दूर करता है। इनके फलों का अचार, कहीं कहीं इनके फलों का साग भी बनाकर खाया जाता है। तो आप इनके फलों का जो इसकी झड़बेरी की तरह इसके फल होते हैं छोटे छोटे, तो इनके फलों का आप साग बनाकर भी प्रयोग कर सकते हैं, सब्जी के रूप में भी खा सकते हैं। इसके अलावा आप इनके फलों को अचार बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही कमाल की चीज़ है और बहुत अच्छी, ये आसानी से मिल भी जाती है। उष्णकटिबंधीय इलाकों में शुष्क ज़मीनों पर ये काफ़ी मात्रा में होती है, जंगलों में और जो बेकार पड़ी भूमि है वहाँ पर ये हो जाती है। तो आपके आसपास भी लगी होगी, तो इसका आप प्रयोग कीजिए। इसका नाम करील है, जिसको कैर या करीर बोला जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हम अगली वीडियो में फिर मिलेंगे और नई औषधियों के साथ। और आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।